Hello friends, my name is Sunny, welcome to my new video. जैसे कि ये बाइक देख रहे हो, ये है classic 350 ब्लैक, ये है 2017 मॉडल और ये आप देख सकते हो ड्यूल disck brake के साथ है। वैसे 2017 में सिर्फ कंपनी ने जो गन मेटल ग्रे है जो 2017 की एंडिंग में लॉन्च किया था, उसी में 350 में ड्यूल disck brake देना चालू किया था। बट ये जो मेरा मॉडल है बाइक, ये 2017 अप्रैल का है। उस वक्त सिर्फ सिंगल disck brake के साथ ही आया करता था। बट ये आप देख सकते हो, इसे मैंने Drum brake की जगह rear disckbreak में कन्वर्ट किया हुआ है। अगर कॉस्टिंग की बात करें तो सबसे पहले आपको कन्वर्ट करने के लिए पीछे का ये जो स्विंग आर्म है वो चेंज करना पड़ेगा। वैसे तो पुराना जो इसके साथ पाइप वाला जो स्विंग आर्म आता है उसमें भी आप disck brake लगा सकते हो, बट जो कंपनी का बोलते हैं ना, ये जो फिनिशिंग है वो परफेक्टली जो disck brake को जो परफेक्टली पकड़ के रखते हैं, ये जो कैलिपर है आप ये देख सकते हो ये, और पीछे का जो चेन स्प्रॉकेट है वो परफेक्टली अगर कंपनी जैसा फिटिंग रखना तो आप ये कंपनी का ओरिजिनल जो पीछे का स्विंग आर्म है वो आप ले सकते हो। वैसे अगर आपको पीछे disck brake लगाने है तो उसके लिए जैसे अभी मैंने आपको बताया कि आपको ये पहले तो स्विंग आर्म मेन ये जो है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। सेकंड थिंग, स्विंग आर्म के साथ इसका चेन स्प्रॉकेट अलग आता है जो ये रियर हब के साथ फिटिंग होता है, और disck brake भी आप देख सकते हो वो भी रियर हब के साथ फिटिंग होती है। तो उसके लिए आपको ये जो पीछे का रियर हब है वो अलग से लेना पड़ेगा, और जो अपने Drum brake का स्पोक है वो आपके ये रियर हब में ही, और ये जो रिंग है वो भी आपकी सेम फिटिंग हो जाएगी। साथ ही में आपको ये जो कैलिपर है पीछे का वो आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा। प्लस इसका ये जो पीछे का जो चेन एडजस्टमेंट है वो भी आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा। साथ ही में आप देख सकते हो ये जो सिलेंडर है वो भी आपको पाइप के साथ परचेस करना पड़ेगा। बट एक्चुअली में ये जो सिलेंडर है आपको पता होगा कि जो क्लासिक जो disck brake वाली आती है वो इधर नीचे की साइड में उसका यानी फिटिंग आता है। बट मैंने जुगाड़ करके उसका फिटिंग जो अपनी पुरानी वाली जो ब्रेक पैडल है उसके साथ आप देख सकते हो यहाँ पे चेसिस पे ही इसको दो यानी बोल्ट के साथ माउंट किया हुआ है।
वैसे अगर ब्रेकिंग की बात करें तो ब्रेकिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो कंपनी का यानी ब्रेकिंग है सेम वही ब्रेकिंग आप इसमें देख सकते हो। राइडिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। और आप लोगों को एक सवाल ये भी होगा कि ड्रम से disc ब्रेक करने का एक बेनिफिट क्या है? तो बेनिफिट मैं आपको बता देता हूँ। काफ़ी लोगों को पता होगा, जो Drum brake है, उसका जो रियर ये जो चेन स्प्रॉकेट बोलते हैं, वो प्योर आयरन का नहीं आता है, जिसकी वजह से उसकी लाइफ काफ़ी कम हो जाती है। आपको पता होगा कि जो Drum brake का ये जो रियर स्पॉकेट का ये जो बोलते हैं ना टीथ, ये सब, वो काफ़ी बार टूट जाता है, एक यानी जर्क लगने की वजह से। तो ड्यूल disck ब्रेक में एक बेनिफिट ये जो पीछे का चेन स्प्रॉकेट आता है वो आयरन का आता है, जिससे कि इसकी लाइफ लॉन्ग रहती है। अगर गाड़ी में खर्चा भी आता है, यानी चेन चेन स्प्रॉकेट की बात करें तो लॉन्ग टर्म पे पीछे का जो चक्कर है वो बिगड़ता नहीं है, सिर्फ आपको यानी चेन चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है। एक बेनिफिट ये है। मेंटेनेंस वाइज यानी थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ जाता है। बाकी मेरी बाइक की modification की बात करें तो सबसे पहले आप ये देख सकते हो टैंक। ये टैंक मैंने कटवा कर यानी बड़ी की हुई है। साथ ही में आप ये नीचे देख सकते हो, ये मैंने फ्यूल गेज लगाया हुआ है। इन फ्यूचर जैसे मेरा एक फ्यूल गेज का जो वायरिंग का काम है वो ख़त्म हो जाता है, उसके बाद यहाँ पे ये एम्पियर मीटर की जगह पे वो मैं फ्यूल गेज लगाने वाला हूँ, जो आपको पता यानी चलेगा कि कितना पेट्रोल आपकी बाइक में है या नहीं, कैसे वायरिंग करना है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। और ये आप देख सकते हो, ये जो गियर है ये ओल्ड मॉडल में आपको पता होगा कि सिंगल गियर आया करता था। एक को एक तो ये टैंक के कितना लीटर है क्या है, और जो उसका फ्यूल गेज है उसकी वायरिंग पे, और ये जो गियर है उसका बेनिफिट क्या है सिंगल, वो पूरी डिटेल वीडियो मैं इन फ्यूचर बहुत जल्द लेके आऊँगा।